सलमान खान को लेकर कबीर खान ने ट्यूबलाइट फिल्म बनाई है जो 23 जूम को प्रदर्शित हो रही है फिलहाल फिल्म के संपाधन का काम लगभग पूरा हो गया है कबीर खान अपने फिल्म सलमान के पिता सलीम खान को जरूर दिखाते हैं और उनसे सुझाप भी मांगते हैं हाल ही में उन्होंने इस फिल्म का फर्स्ट कट सलीम खान को दिखाया जो उन्हें बेहत पसंद आया एडिट रूम से बाहर निकलते ही सलीम खान ने कबीर खान को गले लगा दिया फिर कहा कि ट्यूब लाइट एक शांतार फिल्म है कबीर ने फिल्म अच्छे से बनाई है कोरतलब है कि कबीर ने बजरंगी भाईजान भी सलीम को दिखाई थी तब भी सलीम ने फिल्म की प्रशंसा करते हुए इसे सलमान खान की बहतरीन फिल्मों में से एक बताया था सलीम ने तब कहा था कि इस फिल्म की सफलता के बारे में उन्हें कोई संदेश नहीं है ये सलमान का आज तक का बेस्ट रोल है फिल्म ब्लॉक बस्टर रही थी एक बार फिर सलीम को फिल्म पसंद आई है और कबीर को लग रहा है कि ट्यूब लाइट भी ब्लॉक बस्टर साबित होगी